दोस्तों, जो दंपति माता-पिता बनने की बहुत टाइम से कोशिश कर रहे होते हैं, प्लानिंग कर रहे होते हैं, ऐसे में अगर उनकी प्लानिंग सक्सेसफुल हो जाती है और महिला चाहती है कि वो पहले ही पता कर ले कि उन्होंने कंसीव किया है या नहीं किया है, तो प्रेगनेंसी Test Kit Ke Bina भी गर्भवती महिलाएं कैसे समझ सकती है कि उन्होंने गर्भधारण कर लिया है, कौन-कौन से वो संकेत गर्भवती महिलाओं के भीतर उन्हें दिखने लग जाते हैं, कौन-कौन से बदलाव आने लग जाते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे ही बदलाव बताने वाली हूँ जिनसे महिला बिना टेस्ट किए ही समझ सकती है कि उन्होंने प्रेगनेंसी कंसीव की है। तो ये जानकारी जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं पूजा स्वागत करती हूँ आपका अपने इस channel pregnancy tips and information में। और हाँ दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे channel pregnancy tips and information को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर के बटन को प्रेस करिए, साथ ही बेल बटन को प्रेस करिए ताकि ऐसी ही वीडियोस जब मैं आगे डालूं तो उनके नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला जो संकेत होता है वो होता है पीरियड का मिस होना। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके इस दौरान पीरियड मिस हो जाते हैं तो ये बहुत बड़ा संकेत होता है कि आपने इस दौरान गर्भ धारण कर लिया है। हालांकि दोस्तों, पीरियड मिस होने के कई और वजह भी हो सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो वजह होती है वो यही होती है कि आपने कहीं ना कहीं प्रेगनेंसी कंसीव की है। दूसरी बात दोस्तों, इस दौरान अगर आपको स्पॉटिंग हो जाती है, यानी कि जब आपने कंसीव किया और उसके एक दो हफ्ते बाद आपको अगर हल्की फुल्की ब्लीडिंग हो जाती है, स्पॉटिंग हो जाती है, तो ये भी एक संकेत होता है कि आपने गर्भ धारण किया है। और ये जो ब्लीडिंग होती है ये बहुत ज़्यादा नॉर्मल होती है और बिल्कुल भी इसमें घबराने की बात नहीं है, ये नुकसान रहित होती है। इससे आपकी प्रेगनेंसी में कोई भी कॉम्प्लिकेशंस नहीं होती है, बल्कि ये ब्लीडिंग होना भी एक बहुत बड़ा संकेत होता है, क्योंकि इस दौरान फैलोपियन ट्यूब से जब मैच्योर एग जो है वो गर्भाशय की दीवार पे गिरता है तो उस समय गर्भवती महिलाओं को इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग हो जाती है। तीसरा बहुत ज़्यादा कॉमन जो लक्षण है दोस्तों वो है उल्टी और मितली का आना। इस दौरान आपके शरीर में हार्मोन्स का जो स्तर होता है वो कहीं ना कहीं बढ़ने लग जाता है। ऐसे में आपको उल्टी आने जैसा, उबकाई आने जैसा फील होगा और मॉर्निंग के टाइम में आपको मॉर्निंग सिकनेस हो जाती है। आपको कुछ भी खाने का मन नहीं करता है, आपको जी मचलाने जैसा, मितली की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो ये भी एक बड़ा संकेत होता है कि जब आप रूटीन से हटके आपकी जो दिनचर्या है वो कहीं ना कहीं अव्यवस्थित हो जाती है। सुबह से ही आपका दिन अगर, अगर आपको अलग-अलग सा लगने लगे तो समझ लीजिए कि हो सकता है आपने प्रेगनेंसी कंसीव की हो। इस दौरान आपको हर 15-20 मिनट बाद पेशाब आने जैसा महसूस होता है और बार-बार पेशाब भी आती है, क्योंकि इस दौरान आपके शरीर में ब्लड फ्लो बहुत ज़्यादा तेज़ी से होने लग जाता है, जिससे कि आपके ब्लैडर पे भी कहीं ना कहीं दबाव पड़ने लग जाता है। इस दौरान अगर आपको भी बार-बार पेशाब आने जैसा महसूस हो रहा है हर 20 से 30 मिनट के अंदर, तो आप समझ जाइए कि आपने प्रेगनेंसी कंसीव की है। इस दौरान आपको पीठ और कमर के हिस्से में बहुत अधिक दर्द रहने लग जाता है। अगर आपको भी ऐसा दर्द उठने लगा है, जैसा कि पीरियड वाला दर्द जो होता है वो आपकी कमर के नीचे से होता हुआ आपकी पीठ में जा रहा है, तो समझ जाइए कि ऐसे में आपने प्रेगनेंसी कंसीव की है। अंतिम जो लक्षण है वो बहुत ज़्यादा कॉमन है और बहुत सारी महिलाओं को ये लक्षण अपने भीतर दिखाई देता है, वो होता है थकान और नींद का आना। जी हाँ दोस्तों, इस दौरान गर्भवती महिलाओं में हार्मोनल चेंजेस की वजह से महिलाओं को थकान बहुत ज़्यादा लगने लगती है। प्रेगनेंसी के शुरुआती दौर में महिलाओं को हर टाइम पे सोने का मन करता है, लेटने का मन करता है और बैठे रहने का मन करता है। तो अगर आपके साथ ये सारी चीज़ें हो रही हैं तो समझ जाइए कि आपने गर्भ धारण कर लिया है। तो बिना Test Kit के मदद से आप इस तरीके से इन लक्षणों को देखते हुए जान सकती हैं, समझ सकती हैं कि आप प्रेगनेंसी कंसीव कर चुकी हैं। तो ये थी जानकारी। अगर अभी भी आपके मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है, तो फास्ट रिप्लाई के लिए मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज करिए। ये वीडियो आपको कैसा लगा दोस्तों मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर करिएगा। चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thanks for watching दोस्तों, फिर मिलूंगी नई वीडियो में। Till then stay happy, stay healthy.